हेलो दोस्तों ये है होंडा होने 2.0 BS6 होनडा होने 2.0 में दो वैरियंट आते हैं 5 कलर आप्सन के साथ ये होने 2.0 का इस्टेंडर वैरियंट है मैटलिक रेड कलर के साथ इसके फीचर्स क्या है, माइलेज क्या है, नई अन्रोड कीमत कितनी है ये सारी जनकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इसके फ्रंट प्रोफाइल से तो यहाँ पर आपको मिल जाता है होनडा का स्टीकर इसके मीटर कंसोल के उपर यहाँ पर आपको नमबर प्लेट लगाने का उप्सन मिलता है और इसके इंडिकेटर आपको मिल जाते हैं इसमें आपको जो है LED वल्व वाले जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है रेट कलर का कॉंबिनेशन भी मिल जाता है और इसकी जो headlight की बात करें तो यहाँ पर आपको fully LED headlight देखने को मिल जाती है जैसा कि यहाँ से आप इसकी low beam और high beam की light को देख सकते हो जो की night के लिए काफी जादा comfortable दी गई है इसकी रोशनी अब चलते हैं इसकी नीचे की side में तो यहाँ से आप इसके front वाले mud guard को देख सकते हो जो की matte red finish में दिया गया है और जो की dual tone color में दिया गया है black और red के combination में इसकी जो design है वो भी काफी unique दी गई है जिसके उपर आपको reflector भी मिल जाता हो यहाँ पर आपको ABS का logo दिया गया है और इसके front में आपको single channel ABS breaking system मिल जाता है 276 mm diameter disc brake के साथ में और इसके front में आपको 100 Y70 section के tire size मिल जाते है और इसके front में आपको 17 inches के black color के alloy बिल दिये गये हैं और यहाँ पर आपको golden color के upside down fork type suspension मिल जाते हैं जो की काफी unique लग रहे हैं तो आप बात करें इसके meter console की तो इस bike में आपको fully digital type का meter console देखने को मिल जाता है जैसा कि यहाँ से आप इसकी display को देख सकते हो और यहाँ पर आपको turn signal indication light, engine malfunction, gear neutral, ABS indication और man headlight, indication light देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको RPM की reading, km per hour की speed की reading और यहाँ पर clock दी गई है और यहाँ पर आपको km की reading और यहाँ पर fuel की reading और यहाँ पर आपको gear position indication light दी गई है जैसा कि इस bike में आपको 5 gear मिल जाते हैं जो आप इस display पर देख सकते हैं और यहाँ पर आपको दो button मिल जाती है इस meter console को adjust करने के लिए जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप इसकी handle bar road को देख सकते हो यहाँ पर आपको key point देखने को मिल जाता है और इसकी जो side mirror है वो भी काफी unique design के दिये गए है अब बात करें इसके switches की तो यहाँ पर आपको passing switch मिलता है low beam high beam switch, indicator का switch और नीचे horn का switch मिल जाता है अब चलते हैं इसके दूसरी side में तो यहाँ पर आपको engine click का switch मिल जाता है red color के साथ और यहाँ पर man head light का switch और नीचे आपको self का switch मिल जाता है अगर इसको side profile की तरफ से देखें तो इसकी जो design है वो काफी ज़्यादा unique और काफी ज़्यादा aggressive दी गई है और इसके fuel tank के ऊपर आपको Honda का 3D में logo दिया गया है जो की chrome finish के साथ है और नीचे की side में आपको graphics देखने को मिल जाते हैं और इसके fuel tank के ऊपर भी आपको Hornet का graphics देखने को मिल जाता है जो की काफी attractive look दे रहा है इस bike को और यहां से आप इसके fuel tank को देख सकते हो जो की काफी चोड़ा दिया गया है और यहां भी आपको carbon finish देखने को मिल जाती है और इसके side panel पर 2.0 और HET BS6 का logo दिया गया है और बात करें इसके पीछे वाले tire के size की तो यहां पर 140 y 70 section का tire size मिल जाता है इसमें 17 inches के black color के alloy wheel दिये गये हैं braking system की बात करें तो यहां पर आपको disc brake option मिल जाता है 220 mm की diameter के साथ में और इसका जो पीछे वाला tire है वो भी काफी चौड़ा मिल जाता है जैसा कि यह sports neck bike है और दोस्तों इसके suspension की बात करें तो यहां पर आपको monocross type का suspension मिल जाता है जो कि mostly आपको sports bike में देखने को मिलता है जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं और इसके पीछे की side में चलें तो यहां पर आपको split जो है वो grab handle दिये गए है जो की separate है और यहां पर आपको matte finish मिल जाती है और इसकी जो tail lamp है वो आपको काफी unique design की मिल जाती है जो की LED में दी गई है और side में जो indicator है वो भी आपको LED में देखने को मिल जाते हैं और पीछे का जो look है वो भी आपको काफी attractive देखने को लगता है और इसकी जो दूसी side में चलें तो यहां भी आपको same sticker और graphics देखने को मिल जाते हैं और इसके पीछे की साइड में चलें लेफ्ट एंड साइड में तो यहाँ पर आपको company fitted black color का sardi guard दिया गया है जिसके उपर आपको plastic की covering देखने को मिल जाती है यहाँ पर आपको adjustable footrest और chancet का जो cover है वो आपको plastic का देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको rider के लिए adjustable footrest और यहाँ पर आपको five gear का manual setup देखने को मिल जाता है इस bike में और यहाँ पर side stand और man stand दिये गए है और इस bike में आपको 166 mm की ground clearance मिल जाती है और इसका जो engine का जो color है वो black color में दिये गया है और यहाँ पर आपको company fitted black color का एक leg guard भी मिल जाता है और नीचे आपको engine call भी मिल जात है जो कि इसके engine को protect करता है दूल मिटी और कीचर से करें इसके engine और power की तो इसमें दिया है 184.4 cc का air cooled forest truck ऐसा engine इसकी maximum power है 17.26 ps की 8500 rpm पर इसका maximum torque है 16.1 mm का 6000 rpm इसके acceleration की बात करें तो यह bike 60 km पर आर की speed को 4.67 second में achieve कर लेती है और इसका total weight है दोस्तों 142 kg तो अब चलते हैं इसके engine की दूसी side में तो यहांसे आप इसके engine की दूसी side को भी देख सकते हो यहां पर आपको engine oil का cap और यहां पर इसके engine head के ऊपर एक spark plug दिया गया है और यहां पर आपको जो है एक oxygen sensor देखने को मिल जाता है इसके exhaust के corner के side में और यहां से आप इसके जो है catality converter को देख सकते हो जो की नीचे की side में दिया गया है और जो की matte black finis में है और यहां पर आपको break pad और adjustable footrest मिल जाता है rider के लिए और यहां से आप इसके exhaust को देख सकते हो इसके उपर जो plate दी गई है वो आपको fiber की मिलती है और यहां से आप इसके exhaust की पीछे की design को भी देख सकते हो जो की काफी unique दी गई है अब दोस्तों मैं आपको इसके engine का sound और इसके exhaust के sound को note करा देता हूँ तो हम bike को start कर लेते हैं तो जैसा कि दोस्तों bike start ओची है तो अब दोस्तों यहां से आप इसके engine के sound को सुन सकते हो जैसा कि Honda का जो engine होता है वो काफी ज्यादा refine और काफी ज्यादा engine होता है और जैसा कि यहां से आप इसके engine की sound को सुन सकते हो अब मैं आपको इसके exhaust के sound को भी note करा देता हूँ जाएगा अगर आप इसको पचास से साट की स्पीड पर चलाते हैं तो इकोनोमी जॉन में अब दोस्तों बात करें इसके प्राइस की तो हॉन्डा हॉन्डेट 2.0 स्टेंडर वेरियंट की ऑन रोड कीमत है 156,949 उरुपे दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा क्लीड क्लीडियो ग्रणीरं किसली में चास दोस्तों अपको बात रे 6 छल ग 20.1 वे इसके पान डिर